अगर आप हमारे यूटूब चैनल पे नए हैं तो सबसे पहले आप सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन को क्लिक कर लीजिए जो भी एमकॉम के स्टुडेंट्स है चाहे वो जो भी एमकॉम के स्टुडेंट्स है तो आप लोग जानते ही हैं कि सेमेश्टर वन में मैं इने all topics cover किये हैं जो भी चीजे है जो भी syllabus है पुरा syllabus cover कर आया है आप लोगों को तो mcom same one तो clear हो गया और जो tyb.com के student अगर वो इस channel पर आये हैं और वीडियो देख रहे हैं तो उनको यही recommend करूंगी कि आप subscribe कर लिजे because कि आपको ideal लग जाएगा कि क्या-क्या mcom में subject होते हैं और case की तरीके से हैं free of cost इस channel में आपको वीडियो मिल रहे हैं तो benefit जरूर उठाइए all students और अपने friend circle में जरूर शेयर करिए तो यह बात रही कि semester 2 research and methodology for business तो यह subject है आपको and especially बता दूंगी यह subject आपको PhD कर रहे हो आप M fill कर रहे हो या फिर आंगे चलके after income कोई research कर रहे हो या फिर business research वेगरे रिलेटेड तो यह बहुत ही important है आपके career related आप कहीं पर भी देख सकते हो तो यह research methodology very very important तो इसको भी मैं आप पूरी book का एक एक chapter का अच्छे से समझाऊंगी अच्छे से concept clear कराऊंगी तो हमारे इस channel क subscribe जरू कर लीजेगा देखे इस chapter में आपको syllabus है और यह syllabus पूरा में यहाँ पे cover कराऊंगी no need class लगाने की कोई जरूरत नहीं है यहाँ पे free में मिलेगा आपको श्रिप आपको like करना है and video को देखते जाना है कोई भी doubt है आप मुझे बोल सकते हो और यह है आपका paper pattern इस book का PDF PDF आपको description box में मिल जाएगा इसी वीडियो के नीचे description box में पूरे book का PDF मिल जाएगा सारे topic हर चीज आपको यहाँ पे available है तो जो भी आपके जो भी m.com students है आईडल से कर रहे हैं या फिर regular कर रहे हैं तो उनको आप शेयर करिए अपने status में रखिए और शेयर करिए जिसने भ benefit जरूर उठाईएगा thank you so much for watching this video जितने भी m.com student है तो फटा फटा भी शेयर कर दीजिए और मैं कोशिश करूँगी कि आपको आप सामने आके blackboard में teach करूँ ताकि आपको और अच्छे से समझ में आए मेरे teaching कैसी लग रही है आप लोग जरूर बताना और जो लोग class लगाना चाहते हैं मेरे से तो वो लोग comment में जरूर बताना thank you so much for watching this video